हेलो दोस्तों, आज हम आपके साथ एक salwar ke ponche का बहुत ही सुंदर डिज़ाइन लेकर आए हैं। आप इसे बाजू के आगे या फिर आप इसे पोंचे के आगे बनाएंगे तो बहुत ही सुंदर लगता है ये, और बनाने में बहुत ज़्यादा आसान है। मैं इसके सारे जो टिप्स हैं वो आपके साथ बताऊंगी। यहाँ पे एक लेस का यूज़ भी हम करेंगे। और ये जो डिज़ाइन है आजकल बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है। हम इसे salwar ke ponche में या फिर प्लाजो के पोंचे में भी बनाकर रेडी कर सकते हैं। तो इसे बनाने का इजी जो टिप है वो चलिए शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने एक बुकरम ली है, बुकरम को हम इस तरह फोल्ड कर लेंगे। बुकरम को जो हमने फोल्ड किया है उसकी जो पट्टी की चौड़ाई है वो एक इंच है। एक इंच पट्टी की चौड़ाई में हम इसे फोल्ड कर लेते हैं और यहाँ पे एक निशान लगा लेते हैं। यहाँ पे आपने एक निशान लगा लेना है इसके ऊपर। अब इसे गोलाई देते हुए हम इस तरह मिला देंगे। तो लीजिए, ये गोलाई हमने दे दी है। अब हम इसे कट कर लेते हैं सेम इसी शेप में। तो ये मैंने एक पैटर्न कट करके रखा हुआ है, इसको आप रखिए संभाल के, हमेशा ये आपके काम आएगा, इसको आपको फेंकना नहीं है। तो देखिए इसके बराबर हमने इसको कट कर लिया है। तो अब हमने क्या करना है, बुकरम की एक पट्टी लंबी लेनी है और इसके ऊपर इसको इस तरह ड्रॉ कर लेना है। आप पूरी लंबी पट्टी के ऊपर इस तरह ड्रॉ कर लीजिए जितना भी स्कैल्प आपको चाहिए, और इसे फिर हम इसकी कटिंग करेंगे। देखिए कटने के बाद स्कैल्प हमारा इस तरह आ जाएगा, शेप इसी शेप में हमने इसको कट कर लिया है। तो ये रेडी है। अब हम इससे डिज़ाइन बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे हमने कपड़े के ऊपर इसको चिपका लिया है क्योंकि ये पेस्टिंग वाली बुकरम है। और यहाँ पे सबसे पहले सिलाई लगाने से पहले आपने जो स्कैल्प की जो शेप है उसके ऊपर एक सिलाई लगानी है। इस सिलाई लगाने का एक बहुत बड़ा बेनिफिट होता है कि आपका जो स्कैल्प है वो उठता नहीं है और बहुत ही ईजीली ये स्टिच हो जाता है। अब इस डिज़ाइन को हमने पोंचे के ऊपर जोड़ना है। पोंचा हमने उतना ही रखना है जितना आपका रेडी होगा, उससे थोड़ा सा ज़्यादा रखें सिलाई के लिए। तो ये मेरा पोंचा छः इंच रेडी है, तो मैंने साढ़े सात लिया हुआ है। अब हम इसके ऊपर पहले हाफ का निशान लगा लेते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ का निशान लगा लिया है और यहाँ पे जो अपना डिज़ाइन है उसका भी आपने हाफ देख लेना है, तभी आप पोंचे को सेट करोगे। अगर हाफ का निशान नहीं देखोगे तो आपके जो स्कैल्प हैं वो टेढ़े मेढ़े से बन जाएंगे, जैसे कि वो मैच नहीं करेंगे जब हम एंड में सिलाई लगाएंगे। आप डिज़ाइन बनाने से पहले आपने पोंचे के कपड़े और डिज़ाइन वाले कपड़े को दोनों को आपस में मैच करते हुए एक सिलाई ऊपर लगा लेनी है। इस सिलाई लगाने से जो स्कैल्प है वो बिल्कुल हिलेगा नहीं, वो इजीली स्टिच हो जाएगा। तो ये सिलाई हमने यहाँ पे लगा ली है। अब हम जो हमारी शेप है उसके हिसाब से सिलना शुरू करते हैं। यहाँ पे कभी भी आप डिज़ाइन बनाते हो तो पोंचे से थोड़ा बड़ा ही बनाइएगा क्योंकि शेप बाद में आती है और इसकी कटिंग आपको करनी पड़ती है। तो यहाँ पे मैंने एक इंच एक्स्ट्रा बनाया है पोंचे के बाद। अब हम बिल्कुल इसकी गोलाई के हिसाब से शेप लगा लेंगे, सिलाई लगा लेंगे। और यहाँ पे जो हमने सिलाई लगानी है वो बुकरम के ऊपर नहीं लगानी है, बुकरम के बिल्कुल साथ साथ लगानी है, इस गोलाई के बिल्कुल साथ लगानी है। अगर आप बुकरम के ऊपर लगाओगे तो फिनिशिंग बिल्कुल नहीं आएगी और आपके स्कैल्प टेढ़े मेढ़े से बन जाएंगे। तो पहले इस पे पूरे पे सिलाई लगा लेते हैं।
अब सिलाई लगाने के बाद हमने इसको कट करना है। ये जो हमारे कॉर्नर्स है इनको हम इस तरह एंड तक कट करेंगे और सिलाई का ध्यान रखेंगे कि सिलाई हमारी बीच में से कटनी नहीं चाहिए। ये जो ऊपर की एक्स्ट्रा सिलाई थी वो हमने खोल दी है और एक्स्ट्रा कपड़ा को भी हमने इस तरह कट कर देना है। अब हम इसे सीधा करेंगे। इस तरह हमने इसको पलटी कर लेना है। बहुत ही इजीली पलटी हो जाएंगे ये। और इसके जो एजेस हैं उनको आपने फिनिश कर लेना है एक बार। इस तरह पकड़ते हुए थोड़ा सा ट्विस्ट करेंगे तो ये हमारे एजेस बिल्कुल कंप्लीट हो जाएंगे। तो लीजिए ये डिज़ाइन हमारा ऑलमोस्ट बनकर रेडी हो गया है। अब हमने इसको एक स्टिच लगा के ऊपर से रोक लेना है, सिलाई लगा लेनी है। उसके बाद आप कोई भी डिज़ाइन इसमें भर लीजिए। जो हमारा स्कैल्प होता है वहाँ तक हम इस पर डिज़ाइन भर लेंगे। नीचे की तरफ इसमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। इसमें मैं दो से तीन सीधियाँ सिलाइयाँ लगा के और यहाँ पे स्कैल्प के ऊपर बिल्कुल एक सिलाई लगाती हूँ। ये जो सिलाई लगानी है ये ज़रूरी है ताकि स्कैल्प कभी खुले ना आपका। अब हमने ये पोंचा रेडी कर लिया है। अब हम इसके अंदर insert डालेंगे। insert डालने के लिए यहाँ पे हमने पोंचे के ऊपर एक इंच छोड़ देना है। जितना भी आपका पोंचा है उसके ऊपर एक इंच का निशान लगा लीजिए और इस लाइन को आप सीधा कर लीजिए। पूरे पोंचे में आपने ऐसे ही रखना है और इस लाइन को सीधा करके एक निशान बना लेना है। फिर इसकी हम कटिंग करेंगे। यहाँ से हमने पोंचे को कट कर लेना है। कई बार ऐसा होता है कि आपकी सलवार ऊंची बनी हुई है तो इस डिज़ाइन की हेल्प से आप उसको लंबा भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं इसकी कटिंग कर देती हूँ। यहाँ पे मैंने सलवार की लंबाई एक इंच कम रखी है क्योंकि जो हमारी insert लेस है वो काफ़ी चौड़ी है। अगर आपकी insert लेस चौड़ी ना हो, नॉर्मल है, तो आपने जो अपनी लंबाई है सलवार की नॉर्मल ही रखनी है। कितना, क्योंकि अगर एक इंच की लेस है तो एक इंच आपका सिलाइयों में भी आ जाएगा। अब हम इसको इस तरह जोड़ेंगे। अब उल्टी साइड लेस की रखनी है, सीधी साइड सलवार की रखनी है। सलवार हमारी सीधी है और लेस हमने इस तरह उल्टी रखनी है इसके ऊपर। अब इसके ऊपर एक स्टिच लगा देते हैं। ध्यान से देख लीजिए, लेस हमारी उल्टी है और सलवार हमारी सीधी है। इसके ऊपर एक सिलाई लगाएंगे बिल्कुल सीधी और जो गैप है, मार्जिन है, वो बिल्कुल बराबर रखेंगे। अब सिलाई को पलटी करते हुए इसको दबा देंगे। अब लीजिए, अब हमने नीचे का हिस्सा इसमें जोड़ना है। नीचे वाले हिस्से को हम दूसरी तरफ से जोड़ेंगे। ऐसे रखना है इसको, ऐसे चलना है। आप देख लीजिए कहाँ पे आएगा। एक इंच छोड़, एक से डेढ़ इंच छोड़ने के बाद ये जुड़ेगा। अभी हम इस साइड से नहीं, दूसरी साइड से जोड़ेंगे क्योंकि लेस का फेस ऊपर रखेंगे। अब हमने पोंचे को नीचे की तरफ रख दिया है, लेस का फेस ऊपर की तरफ रखा है और यहाँ पे सिलाई लगाना शुरू करते हैं। इस तरह हम सिलाई को बिल्कुल सीधा लगा लेंगे जैसे हमने ऊपर वाले हिस्से में लगाई थी।
लीजिए, सिलाई हमने इस तरह लगा दी है। अब इस पर भी हम दबाव की सिलाई लगा देंगे ऊपर से और इसको लेस को कर देते हैं कट। तो लीजिए, पोंचा हमारा बनकर तैयार है, insert हमारा लग चुका है। अब हमने इसको हाफ कर लेना है। हाफ करने के बाद जितना भी पोंचा आप रेडी रखते हो उतना यहाँ पे सिलाई लगा लीजिए। सिलाई लगाने के बाद आपकी सलवार रेडी है और बहुत ही सुंदर ये पोंचा हमारा बन जाता है। तो लीजिए, ये पोंचा हमारा बनकर तैयार हो गया है। आपको ये वीडियो कैसा लगा है आप हमें बताइएगा ज़रूर, और अगर आपने ये पहले ट्राई किया है तो वो भी बताएं, अगर किसी ने नहीं ट्राई किया है तो वो भी बताएं। इस वीडियो को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। आगे हम बहुत सारे डिज़ाइन लेकर आएंगे जो आपको उम्मीद करती हूँ पसंद आएंगे। अगर आपकी कोई रिक्वेस्ट है तो आप हमें बता दीजिए, हम उस पर वीडियो ज़रूर बनाएंगे। तो लीजिए, पहनने के बाद इसका जो लुक है वो इस तरह का आएगा। ये मैंने स्ट्रेट सलवार यानी कि कम घेरे की सलवार में डिज़ाइन बनाया है, क्योंकि बहुत ज़्यादा घेरे में ये डिज़ाइन कम दिखता है। तो ये रेडी है। मैंने ये सूट भी इस तरह बनाया है। आपको कैसा लगा है आप हमें बताएं। Thank you for watching.